जय गुर्दे फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल जय जी डियाल क्राप में स्वागत है आज हम इस तरह से सलाईयों से छे नमबर के लिए डुगोपाल की बड़ी प्यारी सी ड्रैस बनाएंगे इस तरह को हमने स्क्वेर शेप में बनाया है और से इस तरह से 25 से डेकुरेट के सलाईसे से बनाया है तो चलो हम इसे बनाना शुरू करते हैं इस वीडियो को अप लाश तक देखिए इसमें मैंने सभी साइजों के बारे में बताया है इस बनाने के लिए सबसे पहले अपनी सलाई के अंदर हम ग्रीन क्लर के उनसे 22 फंद डालेंगे इस के लिए में अपन सबी फंदों के मुल्टा बनाएंगे उल्टी तरब से भी उल्टा बनाएंगे और सीधी तरब से भी उल्टा बनाएंगे इस तरे बनाते हैं इसके अंदर में दो सलाईयां उल्टी उल्टी निकालते है दो सलाईयां उल्टी उल्टी निकालनी वापसे मुल्टी सलाई में आ गए अब शुरू में तीन फंद्यम पट्टी के उल्टे बनाएंगे आगे के सबी फंद्यम गोल्डन येलो कलर क्यों से उल्टे बनाते हैं बीच के फंदे में यलो क्लर क्यूंसे बना लिए लास्ट के तीन फंदे हम अपनी ग्रीन क्लर क्यूंसे बनाएंगे इसके लिए मैं अपना दूसरा उन जॉइन करते हुए अपर अब इसके हम सिधी तरफ आ गए है तिस्तरे हमारी बोडर की तीन रो निकल गई है अब यहां से अपनी चोले के अंदर हम जाले डालेंगे पट्टी के तीन फंदे हम उल्टे बनाते हैं डा कलर से बनाएंगे फिर अपनी उनको हम पीछे रखेंगे आगे लेके आएंगे इस अगला फंद हम सीधा बनाएंगे जाले डालते हुए एक फंद हम सीधा बनाते हैं अब इसी फंदे के दूसरी तरफ जाले डालेंगे तो उनको अपनी तरफ करेंगे जाली डालते हुए बाजू के चार फंदे हम सीधे बनाएंगे एक दो तीन चार यह हमारे चार फंदे बाज़ी के हो गायει अब इस फंदे के दोन उतरप जाली डालेंगे उनको अपनी तरफ लेंगे जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बनेंग़ अब दूसरी जाली डालते वे पीछे के पाटके चार फंदे सीधे बनेंगे· दो तीन चार फिर उनको अपनी तरफ करेंगे जाली डालते वे एक फंदा सीधा दूसरी जाली डालते वे दूसरी वाजू के चार फंदे सीधे तीन चार अब इस फंदे के दोने तरफ जाली डालेंगे उनको अपनी तरफ करेंगे जाली डालते वे एक फंदा सीधा फिर उनको अपनी तर्फ करेंगे अचार करके विरन को अपने प्रप करेंगे इसतरे से सलाई के उपर आगे novideonie तब्रां करकेक, इसकार स्लाई के दलाई के ग्रीन क्लड में न के लेंगे अपंटी के तीन फंदे उल्टे बना। इस तरह हमारी इसमें एक बार जाली बन गी है, चार बार जाली है, चार जेगे जाली है बनती है, उल्टी स्लाई हम पूरी उल्टी निकालेंगे, जो फंदा जिस कलर करेंगे, वापस से हम सिद्धी दरफ आगाएं, पट्टी के तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे, उन को पिछे करेंगे इसलिए बार हमने यहां पे जाली डालेती लेकिन इस पार हमारा एक फंदा सीधा बनेगा फिर जाली वाले फंदे पर हमें जाली डालनी है जाली डालते वे एक फंदा सीधा आप दूसरी जाली डालते वे हमारे दोनों तरब से एक एक फंदे बढ़ जाए दूसरी जाली डालते वे पिछे के पाट के हमें 6 फंदे उल्टे बनाने हैं कि दोनों तरब से हमारा एक एक फंदा बढ़ जाता है फिर जाली आ गई जाली के उपर जाली डालते वे एक फंदा सीधा दूसरी जाली डालते वे बाजू के 6 फंदे सीधे बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, फिर जाली के उपर जाली, दूसरी जाली डालते वे एक फंदा सीधा, उनको क्रॉस करके पट्टी के तीन फंदे हम उल्टे बना लेते हैं, इस तरह से हमारी जालीय बनेंगी, उल्टी स्लाई हमारी पूरी उल्टी निकलेगी, इसके अंदर हम इसके अंदर हम एक फंदा बढ़ता जाएगा, बीच में लेकाश बसे बाज़ी बढ़ाएगा, पीछे के बाज़ी बढ़ेंगे, दूसरी बाह्त पालते सीधा, यह एल्लो कल फंदा बढ़ेगा, पट्टी के फंदे हमारे तीन ए रहेगा, नहीं दो ला जाली स्SUShTF, चार इसके अंदर मैंने छे जालियां कम्प्लिट कर लिए एक दो तीन चार पांच और ये छे जालियां कम्प्लिट हो गई है और हमारे सलाई के अंदर कुल 70 फंदे हो गए चारजे के जालिये बनती हैं तो 48 फंदे तो हमारे जालियों के हो गए 22 फंदे हमने डाले थे अब इसके अंदर अपनी बाजू बनाएंगे पट्टी के 3 फंदे हम उल्टे बनाते हैं उनको पिछे ले जाएंगे यलो कलर के उनसे 6 फंदे सीधे बनाएंगे तो आगे के पाट के कूल हमारे 9 फंदे हो जाएंगे 6 अब आगे 17 फंदों के अंदर अपनी बाजू बनाएंगे इसके लिए मैं दूसरा यलो कलर का उन जोइन करती हूं उससे 17 फंदे सीधे बनाते 16 17 फंदे हमारे बाजू के हो गए यहीं से गुमा लेंगे यह हमारी पहली स्लाई है इससे निकालते हैं इसके अंदर हम खुल 6 स्लाई हैं निकाल लेंगे एक हमने निकाल लिए दूसरी हम निकाल रहे हैं चार स्लाई हैं और इसके अंदर उल्टी सीधी निकालते हैं तो खुल अमारी 6 स्लाई हो जाएं इससे बनाते हैं इसके अंदर मैंने 6 स्लाई हैं सीधी उल्टी निकाल लिए अब इसके अंदर अपना वापस्यम ग्रीन कलर लेंगे ग्रीन कलर से इन सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे इस तरे हमने सभी फंदों को उल्टा सीधा बना लिया है अब उल्टी स्लाई में भी हम सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे उल्टी स्लाई में भी सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे इस तरह इसके अंदर एक रोग आटी स्टिच की बन जाएगी इसके बाद दो उस लाईया यलो कलर से निकालेंगे सीधी सीधी फिर दो वापस से ग्रीन से और फिर यलो से निकालके सभी फंदों को घटा देगे अब अपनी उनको याँ कटने करेंगे हम वापस से अपने यलो कलर के उनसे दो रोग निकालेंगे सीधी सीधी फिर वापस से ग्रीन से और फिर यलो से इस से मैंने अपनी बाजू कम्प्लेट कर लिये हैं सभी फंदों को गटा दिये छे स्लाइएं हमने सीधी वापस से निकाली फिर दो ग्रीन से दो यलो से दो ग्रीन से और फिर यलो से एक स्लाई निकालके दूसरी स्लाई में हमने सभी फंदों को कटाके अपनी बाजू को कम्प्रिट कर लिया है कुलिस के अंदर हमारी 14 स्लाई निकलिये अब पिछे के पाटके अपनी स्लाई के अंदर हम 18 फंदे बना लेंगे फिर दूसरी बाजू बना लेंगे 17 फंदों में, फिर आगे के 9 फंदे इसी स्लाई में बना लेंगे, 18 फंदे बनाएंगे, इस तरह बनाते हैं मैंने अपनी दूसरी बाजू भी कम्प्लीट कर लिये, सभी फंदे अमारे स्लाई में आ गए, अमारे स्लाई के अंदर 36 फंदे आगे के पाटके, अठारा पंदे पिच्छे के पाटके और सत्रा सत्रा पंदों में हमने अपनी बाज्यू बनाई अब इसके अंदर हमने एक सलाय निकाल लिए इसके अंदर हम कुलम दस सलाय निकाल लेंगे तो नो सलाय निकाल लेंगे और आप अपने लड़ू को पाल को नापकेस में सलाईयां कम जादा भी कर सकते हैं चोली की लंबाई में तिस तरह से चोली कंप्लिट करते हूं उसके बाद हम अपना घेरा बनाएगे अब हम इसका घेरा बनाते हैं घेरा बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी यलो कलर क्यों लेते हैं अपनी दोनों दस नमबर के सलाई लेंगे और इसके अंदर इस तरह से हम 21 बंदे डालेंगे 21 बंदे डालने के बाद एक सलाई निकाल देंगे यहाँ पर नौट लगा लेंगे अपने उनको पहली सलाई में सभी फंदों को मुल्टा बनाएंगे फंदे डालने के बाद लास्ट वाले फंदे को उनको पिछे करके से सीधा बना लेंगे अब दूसरी सलाई में आ गए दूसरी सलाई में पहला फंदा स्लिप करूंगी और सभी फंदों को उल्टा बना के अपनी सेकंड रो कम्प्लिट करतें थाड रो में आ गए थाड रो में भी हम सभी फंदों को उल्टा बना के से कम्प्लिट करेंगे लास्ट वाले फंदे को उनको पिछे करके से स्लिप कर लेंगे से बनाएंगे इस तरह फंदे डालने के बाद इसके अंदर हमने तीन स्लाएं निकाली तो फंदे में इक फंदे वाली एक उल्टी एक सीदी रेक उल्टी रेक सीदी इसके अंदर हमा पना सेकंड क्लर जोइन करेंगे जो मैं ग्रीन क्लर लेती हूँ अब शुरू में ग्रीन से हम दो फंदे उल्टे बनाते हैं एक, दो यही से अपनी सलाईक हम गुमा लेंगे एक फंद हमने उल्टे बनाया उनको पिछे करके इस वाले फंदे को में सीधा बनाना है जब हम कलर चेंज करेंगे तो सीधी तरफाएंगे तो यह फंदा हमारा सीधा बनेगा अब उल्टी सलाई में इस फंदे को स्लिप करेंगे आगे एक फंदा है उसे बना लेंगे अगली सलाई में से एक फंदा ओड लेंगे तब हमारे सलाई में कुल तीन फंदे हो गए, यही से अपने सलाई को टन कर लेंगे, पंदों को बनाएंगे उल्टा, लास्ट वाले फंदे को उनको पिछे करके से स्लिप करना है, सीधी सलाई में एक बारी से सीधा बनाना है, दूसरी बारी से स्लिप करना है, अब वापसे ह अपना यलो करण लगाएंगे, तो शुरू के तीन फंदे ने ग्रीन बना लेंगे, फिर आगे की तरफ से एक फंदा और अपनी स्लाई में ले लेंगे, अब हमारे स्लाई में चार फंदे हो गए, यहीं से अपनी स्लाई को गुमा लेंगे, एक, दो, तीन फंदे हमने बनाए, हमारा लास्ट वाला फंदा आ गया, उनको पिछे करके इसे पहले सीधा बनाएंगे, क्योंकि इस बार भी हमारा कलर चेंज हुआ है, वापस उल्टी स्लाई में आ गए, उल्टी स्लाई में पहले फंदे को स्लिप करेंगे, और बच्चे व अगले स्लाई में से एक फंदाओर अपनी सलाई में ले लेए, अब आखर अकिस्य में स्लाई में पाँच फंदे होगै, यही से सबी फंदों को स्लाई में ना लेए अब वापस से अपना, सेकंड कलर ग्रीन कलर आ गया वापस से अपना, तो शुरू के जो फंदें उन्हें सभी को हम ग्रीन कलर से बना लेंगे, यह फंदा थोड़ा में, यह उन थोड़ा लूज ही रखना है, फिर आगे सलाई में से एक फंदा और ले लेंगे, अपने सलाई को गुमा लेंगे, सभी फंदों को हम उल्टा बना लेंगे, लास्ट वाले फंदे को उन्हें को पीछे करके हमें सिधा बना लेंगे, वापस अपने उल्टी सलाई में आ गए, पहले फंदे को सलिप करेंगे, सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे, और अपनी अगली सलाई में सब एक फंदा ओर लेंगे, यहीं से टर्न करेंगे, सभी फंदों को उल्टा बना लेंगे, इस बार लास्ट वाले फंदे को हमें स्लिप करना है, हर सलाई में हमें अपनी स्वाली सलाई से एक एक फंदा लेना है, और जब हम कलर चेंज करते हैं, तो सभी फंदों को हमें उल्टा बनाना है, उल्टी सलाई में, एक फंदा ग्ली सलाई में से ले लेंगे, यहीं से गुमा लेंगे, फिर सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे, लास्ट वाले फंदों को उनको पीछे करके सिधा बनाना, जब भी हमारा कलर चेंज होगा, उल्टी सलाई में हम सभी फंदों को बनाएंगे, सिधी स्लाइ में आएंगे तो लास्ट वाली फंदे को हमें सीधा बनाना है फिर उल्टी स्लाइ में पहले फंदे को स्लिप करेंगे सभी फंदों कुल्टा बनाएंगे अगली स्लाइ से एक फंदा लेंगे फिर वापा जब सिधी तरब से सबी फंदूं कुल्टा बनाएंगे तो लास्ट वाले फंदे को में slip करना है तो अब फंद थर्ड रो में ये फंदा दोनों तरप से slip हुआ थर्ड रो में slip करेंगे से एक फंदा अगली स्लाई में इस ले लेगे अब फोर्थ रो आ गई हमारे एक कलर की अब 4th row में भी लास्ट वाले फंदे को हमें slip करना है तो चार सलाई हो में हमारा फंददा एक बारी बनेगा गोद हमें हर कलर की चार चार सलाईया निकालनी है अब वापसे green की चार सलाईया निकालेंगे फिर yellow की फिर green की इसी तरह से हम इसके लास्ट तक सभी फंदों को बना लेते हैं तो मैं इसे complete करती हूँ अब green की बनाऊंगे मैं तो पहले green का सभी फंदों को बनाएंगे हूँ फिर अगली slice एक फंदा ले लेंगे और फिर जब सीधी तरफ आएंगे तो लास्ट वाले फंदों में सीधा बनाना है जिस तरह से हमने अपनी ये रो बनाएं उसी तरह से मैं सभी रो कंप्लीट करके इसके center में आती हूँ फिर मैं आपको दिखाते हूँ इस से बनाते हूँ मैं इसे center तक आदा बना लिया है अब ये मारे सभी फंदें हमने ये लो कलर क्यों से बना के इसमें चार सलय निकालनी है अब वापा से उल्टी तरफ आगए हूँ अब जिस तरह से हमने नीचे कर फंदें बढ़ाएते अब उसी तरह से मारे फंदें घटेंगे पहले सभी फंदों को में ग्रिन गलर की उन से बनाती हूँ अब लास्ट में हमें दो फंदे स्लिप करने पहली स्लाई में हमें दो फंदे स्लिप करने फिर अगली स्लाई से हमें एक एक फंदाई स्लिप करने अब सीधी तरफ से सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे उल्टा बनाएंगे और लास्ट वाले फंदे को हमें उन को पिछे करके सीधा बनाना है अब लास्ट वाले फंदे को हमें उन को पिछे करके इस तरह से सीधा बना ले जिस तरह से हमने अपनी और स्लाइम बनाया अब वापस से मुल्टी तरफ आ गए अब ल्टी तरफ हम जब बनाएंगे तो पिछेक तरफ हमें पइला फंदा स्लिप करेंगे पिछेक तरफ हमें एक फंदा स्लिप करنا है तो सभी फंदों को उल्टा बना के लास्ट मियात्तिक में पहले हमने दो फंदे स्लिप के थे इस बार हमें एक फंदा स्लिप करना है आगे लाके सभी फंदों को मुल्टा बना लेंगे और लास्ट वाले फंदे को हमें स्लिप करना है कि लास्ट वाले फंदे को उनको पीछे करके हमें स्लिप करना है जिस तरह से हमने अपनी इन्सलाई में बनाए था उसी तरह से यहां बनाएगा अब वापस से ओलती तरफ आ गए वापस से अमारा कलर चेंज होगा यलो कलर से सभी फंदों को बनाते वे प्लास्ट तक आते हैं इस बार हमारा एक फंदा और छोड़ देंगे तो आप मारे ग्रीन के दो फंदे हो गए वापस से यहीं से उनको घुमा लेंगे और सभी फंदों को उल्टा बना लेंगे लास्ट वाले फंदे को आमे उन को पिछी करके सीधा बनाना है अब आपा से उल्टी स्लाई में आ गए सबी फंदों को उल्टा बनाएंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे सबी फंदों को उल्टा बनाएंगे लास्ट में यलो कलर का एक फंदा में स्लिप करते हैं माँ यलो कलर का एक फंदा चोड़ देंगे, वह पसी दी दर्फ सभी फंदों को बनाएंगे, लास्ट वाले फंदे को स्लिप करते हैं लास्ट वाले फंदे को ओन को पीच lively करके फिर ग्रीन कलर से बनाएंगे येलो कल फंदा छूड़ जाए पीटर से सी फंदे बनाएंगे एक फंदा येलो कम छोड़ पीर पिर सीव तुत से सभी फंदों खुलटा बनाएंगे फिर यह दो बनाई है उसी तरह से हमारे आगे की सभी बनेंगी ग्रीन क्लर से पहले सभी फंदे बनाएंगे एक फंदा यलो कम छोड़ देंगे फिर सीधी तरफ से सभी फंदों कुल्टा बनाएंगे फिर उल्टी स्लाई में आएंगे यह फंदा हमारा ग्रीन का हो जाएगा तो ग्रीन का फंदा चुर जेगा स्वाय में शुर्णी और बनाए उसी तऱ से हमारे पिन चया है जрипता museum यसी तऱ से निकलेंगी लास्ट वाले फंदे को सीधा बना लेगे अब वापस उल्टी स्लाई में आ गए उल्टी स्लाई में पहले फंदे को में स्लिप करना है सभी फंदों को उल्टा बनाना है अब इस बार हमारा एक फंदा ग्रीन का चूटेगा अब अगली बार जब हम बनाएंगे ग्रीन से और छूड़ जाएगा तो फिर यहां दो फंदे ग्रीन क्यों जाएगे इस तरह से हमारी आगे कि सभी लाइने निकलेंगी तो मैं अपने इस्टी जैन को भी कम्प्लीट करती हूँ जिस तरह से हमने यहां से बनाया था फिर बीज तक आ गए थे अब वापस हमारे सभी फंदे कम होते जाएंगे जिस तरह से यहां पर हमने फंदे कम कियें एक एक छोड़ा है उसी तरह से हमारे फंदे छोटेंगे पर शुरू में हमें यहां पर लास्ट में दो फंदे तेसे मैं कम्प्रिट करती हूँ फिर मैं आपको दिखाते हूँ इस तरह बनाते हूं इसके लास्ट में आ गए है यह लो से तीन फंदे बना लिए मैं दो फंदे मैंने चोड़ दिया है मैंने तीन को बना लेंगे हूँ एक फंद आई चूटेगा हमारा यहीं से गुमाल लेंगे फिर इन चार फंदों को यह बना लेंगे ब्लास्ट वाली फंदी को स्लिप करता है ब्लास्ट वाली रों हमारी ग्रीन से बनेगी एक दो तीन फंदे ग्रीन से बनेगे लास्ट में मारे दो यहीं से गुमाल लेंगे एक रेक दो बनाए तीसरे फंदे को सीधा बनाएगे कि स्लिप किया एक फंद हमने उल्टा बनाया एक को छोड़ लाइँ एक को फिच्छे करके एक को स्लिप कर दें इस तरह हमारी एक की डिजैन की पट्ट्ट्टश कमप्लेट ओगी है अब हमें यह यह यल्लो की बनाने यह थी यहां से हम सब भी फंडों के यल्लो कलर से बना कि उसके बाद हमारी एक पत्ती कंप्लिट हो जाती है तो सभी फंदूं को ये लोसी बनाते हैं कि अब इस्तरे सभी फंदूं को अमने यलो से बना लिया है यह मारी पहली रो इसके बाद इसके इंदर तीन सवाय है और निकाल लेंगे यलो यलो से तो इस तरह किये दो गांट स्टिच की रोग बन जाएंगे तो यह तीनों स्लाइए निकाल के कम्प्रिट करती हुए फिर मैं आपको दिखाते हूँ अब इसके अंदर हमने चार स्लाइए यलो कलर से निकाल लिए तो दो रोग हमारी गांट स्टिच की हो गई है जैसे हमने शुरु में बनाये था अब इसके अंदर हम ग्रीन कलर से छे स्लाइए निकाल लेंगे तो कुल हमारी तीन रोग गांट स्टिच की बन जाएंगे अफिर उसके बाद इसके अंदर में चार सलाइयां यलो कलर से निकालोंगे तो कुल हमारी गांट इसकी साथ सलाइयां हो जाएंगे तो ये सबी सलाइयां निकालके कम्प्लीट करती हूँ 6 लाईयां तो green color से निकालोंगे और 4 लाईयां मैं yellow color से निकालोंगे उसके बाद अपनी अगली पत्ति हम start करेंगे इस तरह मैंने इसके अंदर ये बीच की 6 लाईयां green color से निकालके 4 लाईयां और 4 लाईयां ये लो color से निकाली है तब green color की उन से पहले हम दो फंदे उल्टे बनाते हैं फिर इन दो फंदों को इस तरह से घुमा लेंगे एक फंदा हमने बनाया उनको पिछे करके एक फंदा सीधा फिर उल्टी स्लाई में आ गए पहले फंदे को slip करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर गुमा लेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे उनको पिछे करके इस फंदे को slip करते हैं जिस तरह से हमने नीचे से ग्रीन का शुरू किया था उसी तरह से हमारा ये ग्रीन का बन गया है अब उसके बाद यलो बनाएंगे यलो के बाद फिर ग्रीन फिर यलो जिस तरह से हमने ये पूरी पट्टी बनाई है उसी तरह से हमार ये दूसरी पट्टी बनेगी फिर हमें दो दो करके दो चार स्लाइएं यलो से चार ग्रीन से चार यलो से निकालेंगे फिर अगली पत्त शुरू करें इस तरह बनाते मैं इसे कंप्लिट करूंगी इस तरह मैंने अपना घेरा कंप्लिट कर लिया है और लास्ट में मैंने चार सलाई यहलो से चार ग्रीन से निकालके फिर उल्टी सलाई में सभी फंदों को यहलो कलर से घटाके अपनी उनको कट कर दिया इस वीडियो को प्लास्ट तक देखे लास्ट में मैं सभी साइजों के लिए फंदे बता दूगी बीच में हमें कितनी लाइने बनानी हैं यह भी बता दूँगी और जो हम पगड़ी बनाएंगे उसकी भी सभी साइजों का फंदे बता दूँगी तो अब इसके अंदर हम अपने फंदे उठाते हैं फंदे उठाने के लिए इस वाली साइड से जहां से हम फंदे डालते हैं उदर से इस तरह अपनी सलाई को लेंगे और जितने फंदे हमारी चोली के अंदर होते हैं उतने ही फंदे हम इसके अंदर उठाते हैं इस तरह से इसके अंदर में 36 पंदे उठाओंगे मारी चोली में 36 पंदे सलाई को डालेंगे उनको इस तरह से लेंगे पंदा निकालेंगे फिर सलाई को डालेंगे उनको इस तरह से लेंगे पंदा निकालेंगे इस तरह से इसके अंदर हमें 36 पंदे उठाने इस तरह मैंने इसके अंदर 36 पंदे उठा लिए हैं अब अपनी चोली लेंगे दोनों की सीधी साइड एक तरफ कर लेंगे अब अब एक तीसरी स्राई लेते हैं तीसरी स्राई मैंने आठ नमबर के लिए तीसरी स्राई जम फंदे गटाएंगे तो हम मोटी स्राई लें जिसे हमारे फंदे लूस लूस गटेंगे टाइपनी गटेंगे हमारे फंदे एक फंद अपनी इस स्राई में से लेंगे एक फंद अपनी दूसरी स्राई में से लेंगे दोनों फंदों को हम इस तरह से उल्टा बना लेंगे एक एक फंदों को दोनों सलाई में से इस तरह से निकाल देगे पिर अगला फंदा इस सलाई में से लेंगे एक फंदा इस सलाई में से लेंगे फिर दोनों को उल्टा बना देंगे दोनों फंदों को हम सलाई में से निका अब हमारी तीसरी sly में मोगए किस्टी jest को अपने पेलेवाले फंदे के उपर सिस्थे से श्लिप कर देगे तमारा एक रउनना क्ट गाई खिल फिर एक स्लाई में से एक फंदी लेंगे दूसरी लाई से दूसरा राइंगा दोनों को वन देंगे डोनों को समय एक प्राइच कर दो दोनों को निकाल दें तीस्री टोरन पाइज की तरफ से छ पिषेक में मैं सब प्राइज का लेते हूं तो यह चूलिक और घेड़िक की लई है अगर हमारे ड्रेस कंपलीट हो गई है अब इसके दोनों वाजू और आगे से सलाई कर देंगे हम सभी उनको फिनिशिंस से एड़िट कर देंगे को सब्सक्राइब इसके साथ केमं पगड़ी बनाएंगे उससे पहले में आपको सभी शाइजों का नाप बता देते हूं जीरो, एक, दो और तीन नंबर इसके अंदर हम carrots य सब य का ंदर तेरा फंद्र डालने इसमें 4 के multiple में फंद जीरेए रहता है और एक फंदा अइक्स्टा रहता है जेरो, एक, दो, तीन, तक हमachenे तेरा फंद्र डालने और हमें जो बीच में लाइन बना रहे हैं वह में 0 और 1 में 2-2 लाइन बनानी है, 2 और 3 में 4-4 लाइन बनानी है, इस तरह से मैंने 0 नमबर की भी एक ड्रैस बनाई है, इसके अंदर मैंने यहाँ पे 2 लाइन बनाई है, और यह 2 और 3 नमबर की बनाई है, इसके अंदर मैंने यहाँ पे 4 लाइन डाली है, चार और पांच नमबर में हमें सत्रा सत्रा फंदे चीए चार नमबर में हमें चार लाइने डालनी है पांच नमबर में हमें छे लाइने डालनी है जिस तरह से हमने अपने इस वाली ड्रेस में डाला है छे नमबर में हमें 21 फंदे चीए साथ नमबर में भी 21 पंदे चीए और इनमें सब में 6 छे लाइने डलेंगे आठ नमबर में 25 पंदे चीए और 6 लाइने तो 6 लाइनों में 2 एक रंकी, 2 एक रंकी और 2 एक रंकी 9 और 10 के अंदर, 8 और 9 के अंदर में 24, 24 25 पंदे चीए, 8 के अंदर में 6 लाइने और 9 के अंदर हमें 10 लाइने डालनी है तो 10 लाइने हमें 2 एक रंगी, 2 एक रंगी, 2 एक रंगी, 2 एक रंगी और 2 एक रंगी पहली और लास्ट के हमारी सेम कलर किरेगी, बीच के हमारी इस तरह से इस वाली ड्रेस में हमने यलो, ग्रीन, यलो आई है इसी तरह से जब हम 10 लाइने निकालेंगे तो एक यल्लो की, एक ग्रीन की, एक यल्लो की, फिर ग्रीन की, फिर यल्लो की, इस तरह से हमारे निकलेंगे तो यह हमारी दो दो लाइने बनेंगे, एक लाइन बनाने के लिए हमें दो स्लाइन निकालनेगे दस नमबर में हमें 28 प्लस एक 39 पंदे चीएंगे और 10 लाईने निकालने हैं इस तरह से हमारी ये सबी साइजों की बनेंगे इसका आप स्क्रिन शोट भी खेंश सकते हैं अब मैं आपको पगड़ी का नाप और बता देती हूं जीरो नमबर में हमें 20 पंदे डालने है और हमें 4 लाईने बनाने जिस तरह से हमने 6 नमबर की बनाई है तो 6 नमबर में हमने 32 पंदे डालके एक, दो, तीन, चार तो खूल हमारी 2, 4, 6, 8 लाईने बनाई है एक कलर की हमें 4 लाईने बनाई है तो हमें 20 फंदे डालके, 0 और 1 में 20-20 फंदे डालेंगे, 4 लाइने बनाएंगे, 2 एक की, 2 एक कलर के, 2 और 3 के अंदर 24-24 फंदे डालने हैं, और 6-6 लाइने बनाने हैं, 4 में 28 फंदे डालने हैं, और 6 लाइने बनाने हैं, 5 के अंदर 28 फंदे और 8 लाइने बनाने हैं, 6 और 7 सुआगा 111 से सबसंदें और आकंडारो के अंदर में 30 समय और 10 चे अंदर में 45 समय बनाने 220 तरह से अमारी इस पगड़ी के अब इसके अंदिर को कंप्रिट करते मैन् अध्यक का यसी गरीनोन कि खोर साहिं है यहां से एक फंदद में बनाती हूँ फिर आगे सभी फंदों को दो काएक करें इस तरह से दो काएक करते हूँ तो सभी को दो काएक करती हूँ में और उल्टी स्लाई पूरी उल्टी निकार दोगे यह दोनों स्लाई निकाल लिए इस स्लाई में भी हम वापस से सभी फंदों को दो काएक कर देंगे अब सीधी तरफ से भी हम सभी फंदों को दो काएक कर देंगे अब सभी फंदों को घटा के अपनी उनको कट कर लिए शजब फंदों को घटा लिए अपनी उनको कट कर दिये यहां पेस की हम अन्योर्मल स्लाई करते हैं उसी तरह से इसकी स्लाई कर लिए इसको सिधा कर लेंगे सिधा करने के बाद जो मारी यह बीच वाला इससा है इसमें इस तरह से जो मारी यह गांट हिस्टिज की एक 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 राउंड सी बनती है इसके अंदर अपनी निडिल को इस तरह से डाल लेंगे इस तरह से खेंच लेंगें इस तरह से खेंच लेंगें इस तरह से दो तिन बार कर लेंगें इस तरह से मर ये पगड़ी तयार हो गई है पीछे नोट लगा देंगे और मैं अपनी ड्रेस की विश्लाई करके लिए आती हूँ फिर मैं आपको दिखाते इस तरह मैंने अपनी ड्रेस को कंप्लीट कर लिया है और इस तरह से मैंने इसे पैचेस से डेकुरेट किया है आप चाहिए तरह से सिंपल भी रख सकते हैं इस तरह मैंने अपनी पगड़ी के भी एक राउंड और एक टीर शेप का पैच लगा है यह राउंड पाल के उपर चारो तरफ स्टोन चैन लगा के इस तरह से पैचेस बनाएं अगर आपको मेरी ड्रेस अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फोर वचिंग मैं वीडियो